प्रिया कैसे ने प्रियाट नहीं मानें राजा ने फिर सूचना भेजी ये कह देना दुर्ब से हम आधा राज जुसे दे देंगे लेकिन पन में न जाए लेकिन भक्त दुर्ब ने अरे मालख जाना सब तजी दीना अब नई घर में जीना ये कैसा जोगलिया है राज में खजाने में ठोकर लगा करके चल दी ये भक्त द्रव और मां से कहने लगे मां मेरी मां तुरी तर्शन मितां भी पाऊं जाएगे जीवित रहा जो मैया तुमों से मिलूँगा मैं आई के परमपिता के तरसल पाऊं तब घर लोटी कियाऊं ये कैसा जोगलिया है फाल खाजाना सब तजी दीना अब नई घर में जीना ये कैसा जोगलिया है आज सब कुछ त्याग दिया मां की बास सुनकर मां की उपदेश को सुनकर माता निर्माता भबती मां बच्चे का निर्माण करने वाली होती है और मां बच्चे की प्रथम पांट साला भी होती है मां जैसे संसकार अपने बच्चे में डालती है बच्चा वैसा ही बन जाता है मां बच्चे का निर्माण करने वाली होती है आज माने जब सिच्छा दियें कि गेटा तुम परम्पिता के दर्सन करना क्योंकि बच्चा तो कोरा कागज होता है उस पर जो लिख दिया जाता है बस भई ही लिख जाता है सब कुछ त्याग दिया बच्चपन में कितनी उमर में पाँच बरस दी मा जैसा सच्चा गुरू जब मिला करने तब अस्या बनी मुझ जला आगुना में मैया बहाकीर है नीर बाले को मरिया में बने को भकीर माईया के बच्चनों पे होगी अधीर थोटी को मरिया में बने को भकीर आले को मरिया में बने को भकीर आज बच्चपन में ठकीर बनकर के चल दिये सब कुछ त्याग दिया मैया सुनीती पीछे पीछे जा रही है पांच बरस की उम्र है गुंगराली काली अलकें चिटक रही है सरीर पर गोल चेहरा है सुन्तर चले जा रहे है जब तक भक्त धुर्ब दिखाई देते रहे मैया सुनीती खड़ी खड़ी देखती रही और जब आँखों से ओजल हो गए पच्छाण खा करके गिर पड़ी रोने लगी जब हो साया रोती हुई कहने लगी मैया सुनीती मेरो पारो सो लाला चलो गया रे मेरो पारो सो लाला पारो सो चैया चलो गया रे रात की आस गई दिन का सहारा दी गया मेरा सुरज भी गया मेरा सितारा भी गया पेटा से पिछड करके आन दुखी में होई जैसे मैं पिछडी हूँ ऐसे पिछडे ना कोई जैसे मैं पिछडी हूँ ऐसे पिछडे ना कोई बना केलो मेरा बना